Hello everyone, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत ही खुश और मन लगाकर पढ़ाई कर रहे हैं। बच्चों, मैं पूनम प्रजापत रसायन विज्ञान की कक्षा बारहवीं में आप सबका स्वागत करती हूँ। बच्चों, आप सब बहुत खुश हैं, इसमें कोई डाउट नहीं। आप बहुत अच्छे से पढ़ रहे हैं, इसमें भी कोई डाउट नहीं, क्योंकि आप सब डाउटनट में मेरे साथ पढ़ रहे हैं। ओके बच्चों, शुरू करते हैं अपन अपने टॉपिक्स को। टॉपिक्स क्या मैडम, बिल्कुल आते ही आपने तो पढ़ाना शुरू कर दिया। नहीं नहीं, डरो नहीं। अपन ने जो शुरू करना है वो क्या है, अपन ने लास्ट क्लास में क्या पढ़ा था पहले वो रिवीजन करें, ताकि हम आगे वाले टॉपिक में क्या पढ़ने वाले हैं उसको क्या कर सके, कनेक्ट कर सके, राइट ना? बिल्कुल, कहते हैं कि जो भी चीजें हमें पढ़नी है उससे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि पीछे हमने क्या पढ़ा है, ताकि हम उसको कोरिलेट कर सकें बच्चों, राइट? तो देखो, आपने क्या किया था, कल Solution वाला चैप्टर पढ़ा था, है ना? पढ़ा था ना? बोलो फटाफट, सब जुड़ गए हैं तो कमेंट जल्दी जल्दी करें, जल्दी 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 बच्चों। तो आपने Solution का चैप्टर शुरू किया, शुरू करने के बाद आपने वहां पर क्या क्या पढ़ा, जो पढ़ा है वो सभी बच्चे कमेंट में जरूर लिखेंगे ताकि उन्हें याद हो। एक बात और, मैं वो टॉपिक बताऊंगी तो आपको वो टॉपिक समरी के रूप में लिखना है, समराइज करना है, राइट? जब तक आप टॉपिक्स को समराइज नहीं करेंगे तब तक पता नहीं चलेगा क्या क्या पढ़ लिया, वो विद इन टू मिनट्स आपको कैसे रिवाइज करना है। ओके, तो आपको जो मैंने कल की क्लास में पढ़ाया था उसमें क्या था, उसमें था सॉल्यूशंस क्या होते हैं, विलयन के प्रकार कितने होते हैं, हम सब ने पढ़ लिया था। प्रकार पढ़ने के बाद हमने ये देखा, जब हमने प्रकार पढ़े तो सॉल्यूशंस जो होते हैं उनकी सांद्रताओं को हम कैसे ज्ञात कर सकते हैं, राइट? तो हमने ज्ञात करने के लिए कई मेथड थे, लेकिन हमने उनमें से तीन ही डिस्कस किए थे। कौन कौन से? द्रव्यमान, द्रव्यमान प्रतिशतता, उसका फॉर्मूला, द्रव्यमान के बाद में आयतन, आयतन प्रतिशतता, उसका फॉर्मूला, एग्जाम्पल, और द्रव्यमान आयतन प्रतिशतता, उसके फॉर्मूला भी अपन ने चेक कर लिया, विद एग्जाम्पल अपन ने कर लिया था। बच्चों, ये टॉपिक पूरा करने के लिए अभी इसमें कुछ और टॉपिक्स बाकी हैं, वो पूरा करके मैं आपको लास्ट में इसको पूरी तरह से समराइज कराऊंगी कि दो घंटे की जो क्लास होती है उसे विद इन फाइव मिनट हम कैसे रिवाइज कर सकते हैं। तो आप उसको जानने के लिए आप किस तरह से समराइज कर सकते हैं, तो मेरे साथ लास्ट तक जुड़े रहिए, राइट? तो फटाफट चलते हैं, अपन देखते हैं आज अपन क्या पढ़ने वाले हैं। तो आज अपन क्या पढ़ने वाले हैं, फटाफट आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि आज हम क्या पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे प्यारे बच्चों? आज अपन अपना टॉपिक जो है वो अगला टॉपिक वो डिस्कस करेंगे, जिसमें क्या है, पार्ट्स पर मिलियन, है ना, पीपीएम, इसको डिस्कस करेंगे, राइट। उसके बाद अपन देखेंगे कि सेकंड पार्ट, फर्स्ट तो समझ में आ गया, सेकंड पढ़ेंगे मौलरता, थर्ड पढ़ेंगे मौलरता और फोर्थ उन सबको प्रैक्टिस में लाएंगे कि हम लोग जो भी टॉपिक्स पढ़े हैं उनके क्वेश्चंस जो एग्जाम में आने वाले हैं वो हल कर सकते हैं या नहीं, राइट। तो चलो बिना टाइम को वेस्ट किए, क्योंकि आप लोगों का समय बहुत कीमती है, फटाफट अपने टॉपिक पर आते हैं। और आज का अपना टॉपिक क्या है, सबसे पहले पार्ट्स पर मिलियन, जिसका शॉर्ट फॉर्म होता है पीपीएम। बेटा ये क्या है, आप सब सोच रहे होंगे है ना कि मैम कल जो पढ़ा लास्ट क्लास में वो क्या था और आज आप क्या पढ़ा रही हैं। कुछ नहीं, थोड़ा ध्यान से सुनो, सुनेंगे ना बिल्कुल। देखो अपन ने Solution लिया था, Solution में क्या था, विलय और विलायक थे ना, बिल्कुल। आप किसी भी Solution को बनाने के लिए दो घटक चाहिए, एक घटक की मात्रा बहुत ज्यादा है और उसकी तुलना में जो दूसरा घटक है उसकी मात्रा कम है। मैं अभी वो डिफाइन नहीं कर रही हूँ कि मैं विलय ले रही हूँ, विलायक ले रही हूँ, नो, हम सिंपल ही दो शब्द यूज कर रहे हैं कि दो पदार्थ है जिसमें एक की मात्रा ज्यादा है और एक की कम है। एक की बहुत ज्यादा कम होने के कारण अपन उस Solution को, Solution में उपस्थित घटकों को कैसे मापें, किस तरह से उसका मापन किया जाए, या यूं कहूं कि उसकी सांद्रता को कैसे व्यक्त करूं। तो हमारे साइंटिस्ट ने एक नया कॉन्सेप्ट दिया जिसे हम लोग माप सके और किस वजह से माप सके, वो मात्रक सूत्र क्या था, या यूं कहूं वो मेथड क्या था, वो था पार्ट्स पर मिलियन, जिसकी परिभाषा अपन क्या कह सकते हैं, परिभाषा को कैसे बोलेंगे। आपने लास्ट क्लास में देखा था ना कि हम लोग जो परिभाषा है उसे याद नहीं कर रहे थे, हम उसको समझ रहे थे, राइट। बहुत मात्रा, दो घटकों में से एक की मात्रा ज्यादा और एक की बहुत कम है, तो ज्यादा मात्रा मतलब कितनी ज्यादा, मतलब अगर आपके पास विलय की मात्रा बहुत कम और विलायक की मात्रा यानी कि सॉल्वेंट की जो मात्रा है वो ज्यादा हो, ज्यादा कितनी, दस की घात छह, राइट। अगर 10 की घात 6 भाग में कोई विलय पदार्थ मौजूद हो बहुत कम मात्रा में, तो आप उस विलयन की Concentration या सांद्रता को किसमें मापेंगे? पार्ट्स पर मिलियन में, जिसकी परिभाषा ये रही। परिभाषा क्या कह रही है बच्चों? किसी विलय पदार्थ के भार भागों की वह संख्या जो विलयन के 10 लाख भार, 10 की घात 6 भार भाग में उपस्थित हो, उसे पीपीएम या पार्ट्स प्रति मिलियन कहते हैं। परिभाषा समझ में आ गई? फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे बच्चों, राइट। क्लियर हो गया ना? जब भी पीपीएम की बात आए तो दिमाग में ये ध्यान रखो कि जब कोई विलय बहुत कम हो किसी विलायक में, तो हम वहां पर सांद्रता को किस मेथड से ज्ञात करते हैं? पार्ट्स पर मिलियन। अब हम चलते हैं इसके फॉर्मूले की तरफ। भाई फॉर्मूला क्या है, सूत्र क्या होगा? तो सूत्र कुछ इस प्रकार है। अवयव के, अवयव के भागों की संख्या विलयन में उपस्थित सभी अवयवों के कुल भागों की संख्या गुणा 10 की घात 6। अवयव के भागों की कुल संख्या मतलब आपने क्या किया, आपने एक पात्र लिया। क्या किया बच्चों? एक पात्र लिया, ले लिया। अब उस पात्र में आपने घटक डाल दिए ए और बी डाल दिए। ए और बी मिलकर के क्या बन गया? एक ए बी Solution तैयार है भाई, विलयन बन गया। अब इस विलयन में अवयव के भागों की संख्या और विलयन में उपस्थित सभी अवयव मतलब जिसकी मात्रा कम, जिसका मतलब विलय, राइट। तो विलय की मात्रा ऊपर लिखी जाएगी, यानी विलय मान लो ये ए जो है वो विलय है, बी जो है वो विलायक है और ए बी क्या है? विलयन है। ये आपका विलायक है, ठीक बात है। और ये अपना क्या है बच्चों? विलयन। मेरे प्यारे प्यारे बच्चों को बात समझ में आ गई तो फटाफट यस मैम यस मैम लिख दे जल्दी, फटाफट फटाफट कमेंट करें देखें। ओके डन, चलते हैं आगे। तो अब इसकी मात्रा क्या है? बहुत कम है, बहुत कम है, राइट। तो बहुत कम है, इसकी वजह से अपन इसके मान को कहाँ रखेंगे? यहाँ ऊपर। फिर विलयन में जितने भी घटक हैं उनको कहाँ रखेंगे? उसके भाग में। फिर कितने भाग में मौजूद है? 10 की घात 6।
राइट। चलो जी चलो, बात समझ में आ गई सभी बच्चों को, तो फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे। ओके, ले लिया जी। चलिए अब चलते हैं हम आगे। अब देखते हैं उदाहरण। उदाहरण आपके सामने कुछ इस प्रकार है। क्या है, क्या कह रहा है, ध्यान दो। ये कह रहे हैं कि कोई भी जल कठोर है। आप सबने, आप तो ट्वेल्थ में हैं तो इलेवेंथ पढ़कर ही आए हैं, आए हो ना इलेवेंथ पढ़कर, यस और नो? यस, बिल्कुल। इलेवेंथ में कुछ विधियां थी कठोर जल के शुद्धिकरण की, राइट। वहां कैल्शियम, सोडियम कार्बोनेट, बाइकार्बोनेट की अशुद्धियां थी, उनको अपन शुद्ध कर रहे हैं। तो एक विधि थी परम्यूटेड विधि, राइट, कठोर जल को शुद्ध करने की। कुछ ऐसा ही अगर अपने पास कठोर जल है तो उसमें अशुद्धियां तो है, इसने भी लिखा है भाई, वो अशुद्धि क्या है, कैल्शियम बाइकार्बोनेट के कारण 16.7 ppm है जल की कठोरता। कठोरता किसकी वजह से है? कैल्शियम बाइकार्बोनेट की वजह से। अब ये तो केवल इतना ही है, और इसका अभिप्राय ये है कि ये 16.7 ग्राम कैल्शियम बाइकार्बोनेट किसमें मौजूद है। जरा ध्यान देंगे मेरे प्यारे बच्चों, दस की घात छह, दस की घात छह यानी कि दस लाख भार भाग में उपस्थित है। यानी कि अपने पास जो Solution है उसमें कैल्शियम बाइकार्बोनेट की जो मात्रा है, या यूं लिख दे एक पात्र है जिसमें दस की घात छह विलयन भरा हुआ है, उसके अंदर अपने पास कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट कितनी मात्रा में मौजूद है, कितनी मात्रा में, 16.7 ग्राम मात्रा में मौजूद। तो बहुत कम नहीं हो गया, बहुत कम। इसलिए इसकी सांद्रता किसमें मापा जा रहा है, पीपीएम में, राइट। चलिए जी आगे अब हम शुरू करते हैं अपना अगला पॉइंट। क्या है, ये कह रहे हैं कि आपके पास, ये कह रहे हैं कि इस प्रकार वायु में विषैली गैसों की मात्रा पीपीएम में प्रदर्शित करते हैं। ये क्यों कह दिया इसने बच्चों, वायु में बहुत सारी गैसें हैं, राइट, कोई दो राय नहीं, उसमें विषैली गैसें भी है, अच्छी गैसें भी हैं। अब सोचो अगर विषैली गैसों का मान ज्यादा हो जाता, उसकी संख्या मात्रा ज्यादा हो जाती, तो हम लोग जीवित कैसे रहते, हम सांस कैसे ले पाते, हम ऑक्सीजन कैसे ले पाते, नहीं पॉसिबल था ना। इसलिए उनका अनुपात कुछ ऐसे ही रखा गया है, राइट। तो वहां पर विषैली गैसों का मान शुद्ध गैसों की तुलना में बहुत कम है, इसलिए इसको भी किसमें मापा जाएगा? ppm, parts पर मिलियन, राइट। बात समझ में आ गई। अगला टॉपिक कह रहा है कि 10 ppm नाइट्रस ऑक्साइड गैस का अभिप्राय है 10 ग्राम नाइट्रस ऑक्साइड में 10 की घात 6 ग्राम वायु में उपस्थित है, यानी इसका मान भी बहुत कम हुआ ना। तो अब तो सबको समझ में आ गया कि पार्ट्स पर मिलियन क्या है। इन शॉर्ट वन लाइन में अगर बोला जाए तो किसी भी विलयन में विलय की मात्रा अत्यंत कम हो तो उसकी सांद्रता को मापने के लिए जिस किसका जिस विधि का उपयोग किया जाता है, जिस मेथड को लिया जाता है, वो पार्ट्स पर मिलियन होता है, राइट। तो चलते हैं आगे। अगला टॉपिक क्या है? मोलरता, राइट। अब मैं मोलरता आ गया, पहले पार्ट पर मिलियन पढ़ा दिया, ये ये भी क्या है? सांद्रता को मापने की यूनिट ही है। बच्चों मोलरता शब्द क्या? मोलरता भी सांद्रता के लिए की जाती है, यूनिट जो है उसकी ही ज्ञात की जाती है। तो हम मोलरता की परिभाषा को कैसे व्यक्त करेंगे? परिभाषा मीन्स क्या? ध्यान देंगे कि मोलरता शब्द जो है उसमें बहुत सारे रहस्य छुपे हैं। क्या वो कहता है कि कोई भी Solution हो, अगर एक लीटर है तो उसमें जो विलय की मात्रा है उसको जब ज्ञात किया जाता है, उसकी सांद्रता को ज्ञात किया जाता है, तो जो मान प्राप्त होता है वही उस विलयन की क्या कहलाती है? मोलरता कहलाती है। यानी परिभाषा क्या है? परिभाषा कुछ इस प्रकार है, एक लीटर विलयन में उपस्थित विलय के मोलों की संख्या उस विलयन की मोलरता कहलाती है। कैसे? बहुत ही सिंपल। आप एक पात्र लेंगे और उसके अंदर क्या करेंगे मेरे प्यारे बच्चे, लिखेंगे वन लीटर, लिख दिया। एक लीटर विलयन में उपस्थित क्या विलय के मोलों की संख्या, हाँ या ना? क्या कहते हैं इसको? मोलरता कहते हैं, उस विलयन की मोलरता। बिल्कुल याद नहीं करना है, केवल समझना है। कैसे? देखो, एक पात्र लिया, अगर पात्र में एक लीटर Solution है, उसमें विलय कितने मौजूद हैं, विलय के मोलों की संख्या कितनी हो सकती है, तो अगर अपन वो ज्ञात कर लेंगे, यानी हमने क्या ज्ञात कर लिया, उस विलयन की मोलरता ज्ञात कर ली, राइट। फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे, जल्दी से देखें ताकि बात समझ में आ जाए, राइट। चलते हैं आगे, अब लिखते हैं सूत्र।
सूत्र क्या है? सूत्र कुछ इस प्रकार है। मोलरता विलेय पदार्थ की मोलों की संख्या बटा विलयन का आयतन लीटर में। ठीक बात है, थोड़ा और आगे बढ़ते हैं बच्चों। विलेय पदार्थ के मोलों की संख्या, आपने इलेवन में मोल कॉन्सेप्ट तो पढ़ाई है, मोलों की संख्या ज्ञात करने का फॉर्मूला क्या था? किसी भी पदार्थ की ग्राम में मात्रा बटा उसका अणुभार, राइट। तो यहाँ पर भी अगर मोलरता ही ज्ञात करनी हो पर उस क्वेश्चन में मोल्स नहीं दिए हों, तो हम जो ग्राम में मात्रा दी है उसे हम क्या करेंगे, मोल्स में कन्वर्ट कर लेंगे, या फिर ग्राम में मात्रा जो दी है उसके अंदर उसको किससे डिवाइड कर देंगे, उसके अणुभार से, तो हमें क्या प्राप्त हो जाएगा, मोल्स प्राप्त हो जाएंगे, राइट। तो हम इसको एक फॉर्मूले से और लिख सकते हैं, यानी दूसरा फॉर्मूला क्या लिख सकते हैं, विलय, विलय की ग्राम में मात्रा बटा विलय का अणुभार गुणा विलयन का आयतन किसमें, लीटर में, राइट बच्चों, बात समझ में आ गई होगी। फिर क्या कर सकते हैं, सिमिलरली अपने पास ये सब हो पर लीटर में आयतन नहीं हो, मिलीलीटर में हो, तो अपन क्या करेंगे, वापस वही विलय की ग्राम में मात्रा बटा विलय का ही क्या, अणुभार। लिख दिया, क्या लिख दिया, विलय का ही अणुभार लिख दिया। अब अपन देखते हैं अणुभार इनटू आयतन किसमें है, एमएल में, तो अपन क्या करेंगे, इसको हजार से यहाँ गुणा कर देंगे। शायद बात समझ में आ गई है, सबको क्लियर हो जाना चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं। सुनेंगे ध्यान से। अगर मॉल्स में संख्या नहीं दी है, ग्राम में दी हुई है, तो आप इस फॉर्मूले को अप्लाई करेंगे।
अगर आयतन लीटर में नहीं है, मिलीलीटर में है, तो आप इस फॉर्मूले को अप्लाई करेंगे। फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लो, तभी आप नेक्स्ट जो मैं एग्जांपल कराने वाली हूं उसको आप कर पाएंगे। फटाफट जल्दी से देखें, ये बात समझ में आ गई तो फटाफट कमेंट करते जाओ बच्चों कि यस मैम, हमको बात समझ में आ रही है। जल्दी जल्दी लिखेंगे, राइट हो गया। अब चलते हैं अपन आगे। अब क्या है जी, अब उदाहरण देखो, उदाहरण कुछ इस प्रकार हो, उदाहरण भी अलग तरीके से आया है। क्या कह रहा है जी, फटाफट प्रश्न देखो। दो लीटर विलयन में पांच ग्राम NaCl युक्त विलयन की मोलरता की गणना कीजिए, जबकि सोडियम क्लोराइड का आणविक भार इतना ग्राम प्रति मोल है। ध्यान दो, ध्यान किस बात पर। पहली बात तो आपको मोलरता ज्ञात करनी है। मोलरता ज्ञात करने का फॉर्मूला विलेय के मोलों की संख्या बटा विलयन का आयतन लीटर में, खत्म। अब देखो मोलों की संख्या, पर यहाँ तो विलयन में लीटर में तो है, लेकिन विलेय किसमें है, ग्राम में। तो कौन सा फॉर्मूला फटाफट बताओ, फर्स्ट सेकंड और थर्ड में से, जल्दी फटाफट कमेंट में लिखो। वेरी गुड, सेकंड वाला फॉर्मूला, ओके डन। सेकंड वाला फॉर्मूला क्या था, विलेय की ग्राम में मात्रा बटा विलेय का अणुभार इंटू विलयन का आयतन लीटर में, राइट। तो अब इसको हल कैसे करेंगे जरा देखेंगे। सबसे पहले NaCl के मोल प्रति लीटर को निम्न तरीके से प्राप्त किया जा सकता है। मोलरता का फॉर्मूला क्या होता है, क्या होता है बच्चों फॉर्मूला? फॉर्मूला होता है विलेय की किसमें, ग्राम में मात्रा बट्टा अणुभार किसका, विलेय का ही, इनटू आयतन किसका, विलयन का, किसमें, लीटर में। ये सब मेरा बताया हुआ है, पीछे फॉर्मूले का आपने स्क्रीनशॉट भी लिया है, फिर फिर भी समझाने के लिए मैंने आपके सामने ये लिख दिया है। डन। अब देखो अपने पास पांच ग्राम, ग्राम में मात्रा, अणुभार ये रहा, लीटर में आयतन ये रहा। क्लियर। अब देखो तो आंसर क्या आएगा, 0.043 मोल प्रति लीटर। हाँ या ना, जल्दी कमेंट में लिखेंगे। बात समझ में आ गई है तो फटाफट कमेंट करते जाएंगे। क्लियर जी? अभी तो ये मैंने करा दिया है, लेकिन आगे जब प्रैक्टिस सेशन चलेगा ना, उसमें आपसे ही पूछूंगी क्या होना है, वहां हम नहीं करवाएंगे भाई, वहां आपसे ही करवाना है। ठीक है, फटाफट फटाफट देखिए जल्दी बच्चों स्क्रीनशॉट लेंगे। ओके डन, चलते हैं आगे।
मोललता। ओके, अब चलते हैं मोललता की ओर। मोललता पीछे देखो, इसका आंसर आपको पता चल गया ना, ये रहा। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है किसी को भी? जल्दी जल्दी तो चलते हैं आगे। अगला टॉपिक क्या जी? मोललता। क्या है मोललता? देखो पार्ट्स पर मिलियन भी सांद्रता, मोलरता भी सांद्रता, अब मोललता भी सांद्रता। ये last but not the least, केवल और केवल सांद्रता ज्ञात करना या व्यक्त करने वाले टॉपिक्स जो हैं उसका ये लास्ट टॉपिक है जो अपना क्लियर करेंगे आज। ओके, मोललता क्या, बस थोड़ा सा और, ये क्या है मोलरता जब की तो वहां पर एक लीटर विलयन में देखा, पर मोललता में क्या होता है, एक केजी विलायक। थोड़ा सा यहाँ ध्यान देंगे, समझने वाली बात है क्या कि जब भी आप किसी द्रवीय Solution की बात करते हैं तो द्रव में द्रव लिया तो अपन उसकी नॉर्मलता को चेक करते हैं, लेकिन द्रव्य विलयन में ही एक घटक ठोस, तो वहां पर मोललता शब्द आएगा, ना कि मोलरता। डन, बात समझ में आ गई। यानी एक केजी विलायक में उपस्थित विलय के मोलों की संख्या उस विलयन की क्या कहलाती है, मोललता कहलाती है। परिभाषा आपकी स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। एक किलोग्राम वन केजी विलायक में किसी विलय की मोलों की संख्या को मोलरता कहते हैं। राइट, बात समझ में आ गई होगी। फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लो, देखिए आपको ये बात समझ में आ जाए। राइट, चलो जी आगे बढ़ते हैं। अब लिखते हैं क्या सूत्र, मोललता का सूत्र क्या है? मोललिटी का सूत्र है, इसे अपन किससे व्यक्त करते हैं राजा? स्मॉल एम से, स्मॉल एम से, जबकि मोलरता को कैपिटल एम से। ओके ओके डन, बिल्कुल बात तो समझ में आ ही गई है। मोललता का फॉर्मूला है विलय के मोलों की संख्या बटा विलायक का भार ग्राम में। क्यों? क्योंकि हम क्या ले रहे हैं, ठोस चीज ले रहे हैं। क्लियर? अब चलते हैं अपन आगे दूसरा फॉर्मूला इसी में, विलय के मोल कैसे ज्ञात करेंगे। विलय के मोल अपन करते हैं विलय का भार बटा उसका अणुभार।
क्लियर जी? ये अपन मौलरता में भी पढ़ के आए हैं, तो आपको अब तो आइडिया लग चुका है, है ना बच्चों? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आप तो बहुत अच्छे से पढ़ रहे हैं, वेरी गुड। चलते हैं आगे। अब क्या कह रहा है ये? ये कह रहे हैं कि अपने पास मौललता जो है उसमें क्या होता है, विलय का ग्राम में भार बटा अणुभार इंटू विलायक का भार केजी में। देखो वहां पर भी था लीटर में, फिर आया मिलीलीटर में, यहाँ भी ग्राम में भी हो सकता है और किलोग्राम में भी हो सकता है, राइट। तो फटाफट ये तीनों फॉर्मूले वैसे तो समझ में आए हुए हैं, इनमें कोई बड़ी बात नहीं है, और समझ में नहीं आने वाली भी कोई बात नहीं है, फिर भी नहीं आया है, जितना भी आया है कमेंट में जरूर बताएं कि हमें मैडम समझ में आ गया है, राइट। जल्दी जल्दी बताओ भाई, जल्दी जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो, ये आपके बहुत काम आने वाली चीजें हैं, राइट। चलते हैं आगे, आप चलते हैं एग्जाम्पल की ओर। इसका उदाहरण, मौललता का उदाहरण कुछ इस प्रकार है। उदाहरण भी अच्छे से आते हैं, देखो बिल्कुल यूं शरारतें करते हुए, है ना। पर मेरे बच्चे तो बहुत अच्छे हैं, इतना सिंसियरिटी से पढ़ रहे हैं। चलिए जी चलिए, क्या कह रहा है, एक मोल पर केजी KCl का जलीय विलयन। क्या मतलब हुआ, अपने पास एक Solution है, राइट। उस Solution में क्या है जी, ये है वन मोल प्रति किलोग्राम, यानी कि अपने पास एक केजी विलायक में विलय मौजूद है। कितने, देखो क्या लिख रहा है, एक मोल KCl में को वन केजी जल में घोला गया है, केजी विलायक वन मोल। वन मोल का मतलब क्या, मोल का मतलब क्या कि उसमें उपस्थित किसी भी पदार्थ का उसका अणुभार, राइट, वो उसके एक मोल के बराबर होता है। कार्बन का एक मोल बराबर बारह ग्राम, सोडियम का एक मोल बराबर तेईस ग्राम, राइट। बात समझ में आ गई होगी। चलते हैं आगे, बात क्लियर। वैसे तो मोल का कॉन्सेप्ट इलेवन में बहुत अच्छे से है, अगर फिर भी आपको पढ़ना है तो इलेवेंथ क्लास के मोल कॉन्सेप्ट के वीडियो पे जाके मेरा देख सकते हैं, उसमें बहुत अच्छे से आपको डिस्क्राइब किया है, राइट। ओके, तो ये बात क्लियर हो गई। चलते हैं आगे, अब करते हैं, चलो जी बच्चों आ जाओ जल्दी। क्या करना है अब? प्रैक्टिस शुरू। अब भाई कमर कसो, अब आपको ही बताने मैं क्वेश्चन पूछूंगी, फटाफट कमेंट करना जल्दी जल्दी किस तरह से आपके आंसर आ रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। क्या कह रहा है जी, जल्दी पढ़ो। क्वेश्चन कह रहा है छह ग्राम यूरिया, यूरिया का formula N H two C O N H two, पांच सौ ग्राम जल में घुला हुआ है। तो क्या ज्ञात करनी है छोटे छोटे बच्चों को? मोललता। ध्यान करो जी, ग्राम में दिया है, ग्राम में दिया है, बस बात पकड़ लो बच्चों। कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी क्वेश्चन का फॉर्मूला दिमाग में रहे और क्वेश्चन में क्या पूछा गया है वो आपको समझ में आ गया तो क्वेश्चन कभी गलत नहीं होगा। आज से ही सीखना शुरू करें कि हम न्यूमेरिकल्स को कैसे अटेम्प्ट करें, राइट। देखो जैसे मैंने अभी बताया है, फॉर्मूला पता है और अपने को पता चल गया कि यहाँ पर वो क्या पूछ रहा है। क्लियर? तो मोललता का फॉर्मूला तो पता है। देखो सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले फॉर्मूला लिखना है। लिख दिया फॉर्मूला, विलय का ग्राम में भार, अणुभार इंटू विलायक का भार। हमने वही फॉर्मूला लिखा है जिसमें अपने को मोल्स नहीं दिए हुए हैं, क्या दिया हुआ है? ग्राम में भार, राइट। वही फॉर्मूला लिखा है। तो अब अपना मान लिखेंगे अपन, क्या है? मोललता को स्मॉल एम से रिप्रेजेंट कर दिया। विलय का ग्राम में भार कितना है? छह बटे क्या उसका यूरिया का अणुभार। यूरिया का अणुभार कितना होता है बच्चों? साठ। यूरिया का अणुभार कितना है? जल्दी, साठ। रात बात समझ में आ गई? जल में घुला हुआ है तो मोललता पांच सौ ग्राम। अब अपने पास पांच सौ ग्राम क्या है, यहां पर ध्यान देंगे। यहां लिखो पांच सौ ग्राम, अगर केजी में नहीं है तो यहां हजार से गुणा कर दो। बात क्लियर हो गई होगी, राइट। तो अब देखो भाई आंसर क्या आएगा, बात समझ में आ गई। One two three, one two three, one one, clear आ गई बात समझ में। एक बटा पांच, जीरो पॉइंट टू मोल प्रति किलोग्राम। ओके डन जी, बिल्कुल बात समझ में आ गई होगी। सभी बच्चों को जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लेंगे।
Done, let's go next. आ जाओ भाई जल्दी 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 जल्दी। आ गया? अच्छा क्या है भाई क्वेश्चन? 11.1 ग्राम कैल्शियम क्लोराइड, जिसका फॉर्मूला CaCl2, 2 kilogram जल में घुला हुआ है। पास में एक डायग्राम बनाओ इस तरह से, और क्या लिखो, कैल्शियम क्लोराइड कितने में, 2 किलोग्राम जल में, जल विलायक हुआ, राइट, यस। अब इसके अंदर क्या मिलाया, विलय मिला दिया, विलय कितना, 11.1 लिख दिया। अब समझ में आ गई क्या पूछ रहा है, मोललता। तो क्या करेंगे, सबसे पहले फॉर्मूला लिख दिया। क्या फॉर्मूला होता है, क्या होता है, जल्दी जल्दी बताओ फटाफट, लिखो कमेंट में फॉर्मूला जल्दी सब बच्चे जल्दी। यही होता है जो यहाँ लिखा है, विलय की ग्राम में मात्रा बटा विलय का अणुभार गुणा विलायक का आयतन, विलय का द्रव्यमान केजी में, राइट। विलायक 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 का द्रव्यमान भार केजी में लिख दिया। आओ जी आओ, तो आंसर क्या आएगा, यहां से पॉइंट हटाया, यहां जीरो लगाया, लगा दिया, यहां से ये कट हुआ, तो क्या बचा, एक बटा ट्वेंटी। आंसर क्या आया, जीरो पॉइंट क्या क्या टू। यस और नो, क्लियर हुई या नहीं बात? जल्दी जल्दी बताएंगे बच्चे फटाफट। राइट मेरे बच्चों, बात क्लियर हो गई होगी, सभी बच्चों की बात सबको समझ में आ गया होगा। चलते हैं आगे। क्या अगला क्वेश्चन क्या है जी? ये क्वेश्चन सभी बच्चों को खुद से करना है, ये आपके लिए एक होमवर्क है और इसका Solution मैं अगली क्लास में बताऊंगी, इसलिए आपको ये सब आज खुद से करना है। क्या क्वेश्चन है मैं समझा देती हूँ, आंसर आप खुद करेंगे, राइट। भाई क्वेश्चन समझ लो। 0.4 एम घोल का 500 ml तैयार करने के लिए कितने कॉपर सल्फेट की आवश्यकता होगी? आपको एक Solution तैयार करना है।
जिसकी concentration मोलरता में कितनी है? 0.5, राइट। आपको मोलरता दी है, याद रखो आपको क्या दिया, जो जो दिया है वो लिख लेना भाई। मोलरता कितनी? 0.4 एम। कॉपर सल्फेट की कितनी आवश्यकता होगी? कॉपर सल्फेट पूछा है, C A S O, C U S O, sorry, C U S O four, C U S O four, copper sulphate पूछा गया है, मोलरता दे दी और कॉपर सल्फेट, कॉपर सल्फेट क्या है देखो, तैयार 500 ml तैयार करने के लिए कितने कॉपर सल्फेट, ये क्या है आपका विलय है, जिसे क्या मानना है एक्स। विलयन कितना है 500 ml, विलयन कितना है 500 ml। अब तो हिंट मिल गया है, तो आपको कॉपर सल्फेट का आणविक भार भी दिया गया है, राइट। तो आपको क्या है, इस विलय की मात्रा ज्ञात करनी है। तो नेक्स्ट क्लास में आपको इसका आंसर निकाल के लाना है, मुझे बताना है। फिर अगर जिसको नहीं आएगा उसके लिए तो मैं खड़ी हूं ना, मैं आपके साथ हूं, लेकिन पढ़ना तो आपको पड़ेगा ना बच्चों। इसलिए जब तक अगली क्लास में आते हैं तब तक ये क्वेश्चन करेंगे। सेकंड, ये टॉपिक पूरा हो गया है सांद्रताओं का, तो इसकी पूरी समरी मैं नेक्स्ट क्लास में बताऊंगी, इसलिए अगर वो देखना है तो नेक्स्ट क्लास में आना होगा, राइट। तो तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए और मन लगाकर पढ़ते रहिए। Thank you.